हेलो गुड इवनिंग साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel CDP queen Himanshi ma'am पर। तो दोस्तों, आज हम अपनी क्लास कर रहे हैं UPTET से संबंधित, जिसमें रहने वाले हैं बाल विकास के तीस क्वेश्चंस और सारे के सारे क्वेश्चन आपके लिए रहने वाले हैं अति महत्वपूर्ण। तो एक बार सेशन को शुरू करने से पहले आप लोग इस क्लास को अपने सभी साथियों के पास तक शेयर कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। उसके बाद में शुरू करते हैं अपनी क्लास। अगर आप चैनल पर नए जुड़े हैं, पहली बार क्लास को देख रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास। पहला क्वेश्चन है, बुद्धि एवं विकास का मुख्य सिद्धांत है। आप लोगों को बताना है कि बुद्धि एवं विकास का मुख्य सिद्धांत क्या है। पहला ऑप्शन है तत्परता का नियम, दूसरा ऑप्शन है एकता का नियम और तीसरा ऑप्शन है व्यक्तिक अंतर का सिद्धांत और चौथा ऑप्शन है इनमें से सभी। तो बताइए इन चारों में से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही। तो क्वेश्चन नंबर 131 का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा, व्यक्तिक अंतर का सिद्धांत, यानी ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा इसका। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, विकास कैसा परिवर्तन है? विकास कैसा परिवर्तन है? पहला ऑप्शन है गुणात्मक, दूसरा है रचनात्मक, तीसरा है गणनात्मक और चौथा ऑप्शन है नकारात्मक। तो सभी लोग आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर 132 का कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही। विकास कैसा परिवर्तन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? विकास गुणात्मक परिवर्तन है। क्या है? गुणात्मक परिवर्तन। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, गुणात्मक। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत है? पहला ऑप्शन है सभी की विकास दर समान नहीं होती है, दूसरा ऑप्शन है विकास हमेशा रेखीय प्रतीत होता है, तीसरा ऑप्शन है यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं है, चौथा ऑप्शन है विकास की सभी प्रक्रियाएं अंतः संबंधित नहीं है। तो सभी लोग आंसर करेंगे निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत है। तो क्वेश्चन नंबर 133 का सभी लोग आंसर कीजिए एक बार, और अगर आप चैनल पर नए जुड़े चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक बार इस वीडियो को अपने सभी साथियों के पास में जरूर शेयर कर लीजिए और जोड़ लीजिए सभी को इस क्लास में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। क्या होगा? विकास, विकास जो होता है वो सभी की विकास दर कभी भी समान नहीं होती, तो इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा, सभी की विकास दर समान नहीं होती है। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान सामान्यतः मानव डॉट डॉट से संबंधित होता है। आपको बताना है मनोविज्ञान सामान्यतः जो है मानव डॉट डॉट से संबंधित होता है, भावनाओं से, विचारों से, आचरण से या फिर ये सभी। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर 135 का जो ऑप्शन नंबर डी है बिल्कुल सही होगा, मनोविज्ञान सामान्यतः मानव भावनाओं, विचारों और आचरण यानी इन सभी से संबंधित होता है, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। ये सब। क्वेश्चन नंबर 136 है, शिक्षा को किसी व्यक्ति की अपनी ज़िंदगी डॉट डॉट बनाने में सक्षम बनाने वाली होनी चाहिए, बेहतर, संतोषजनक और सार्थक या फिर सभी संबंधितों के लिए महत्वपूर्ण। तो बताइए इन चारों में से कौन सा ऑप्शन होगा। शिक्षा को किसी व्यक्ति की अपनी ज़िंदगी डॉट डॉट बनाने में सक्षम बनाने वाली होनी चाहिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आप लोगों को बताना है क्या हो जाएगा। तो सभी लोग आंसर कीजिए एक बार। क्वेश्चन नंबर 136 का सही आंसर क्या हो जाएगा। इसके पहले के जितने भी क्वेश्चन थे 130 तक के क्वेश्चन हम अपनी पिछली क्लासों में कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने बाल विकास से संबंधित हमारे 130 क्वेश्चनों की क्लास को नहीं देखा तो जरूर देखिएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा? सभी संबंधितों के लिए महत्वपूर्ण। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है इसका। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, शिक्षा का मुख्य उद्देश्य होता है व्यक्ति के डॉट डॉट का विकास करना। पहला ऑप्शन है ज्ञान का, दूसरा है शरीर का, तीसरा है व्यक्तित्व का और चौथा ऑप्शन है बुद्धिमत्ता का। तो आंसर कीजिए, शिक्षा का मुख्य उद्देश्य होता है व्यक्ति के डॉट डॉट का विकास करना। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। क्या हो जाएगा? व्यक्तित्व का विकास, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, व्यक्तित्व का विकास। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, एक अच्छी उपलब्ध जांच का एक अभिलक्षण निम्नलिखित में से क्या नहीं है? आपको बताना है एक अच्छी उपलब्ध जांच का एक अभिलक्षण निम्नलिखित में से क्या नहीं है। पहला ऑप्शन है विधिमान्यता, दूसरा ऑप्शन है शोषणीयता, तीसरा ऑप्शन है द्विअर्थकता और चौथा ऑप्शन है वस्तु निष्ठता। तो बताइए इन चारों में से कौन सा ऑप्शन होगा सही? एक अच्छी उपलब्ध जांच का एक अभिलक्षण निम्नलिखित में से क्या नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीस का हो जाएगा option number C. Option number C बिल्कुल सही है, द्वि अर्थकता। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, बच्चे का पहला शिक्षक कौन होता है? पहला ऑप्शन है माहौल, दूसरा है शिक्षक, तीसरा है माता और पिता, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर आप लोगों को करना है शिक्षक, यानी कि बच्चे का पहला शिक्षक इनमें से कौन होगा? तो क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इनमें से ऑप्शन नंबर सी। बच्चे का जो पहला शिक्षक होता है वो हमेशा माता और पिता ही होते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, माता और पिता। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक प्रोजेक्ट सहायता सामग्री नहीं माना जाता? आपको बताना है इनमें से किसे एक प्रोजेक्ट सहायता सामग्री नहीं माना जाता। पहला ऑप्शन है स्लाइड प्रोजेक्टर, दूसरा ऑप्शन है ओवरहेड प्रोजेक्टर और तीसरा ऑप्शन है ब्लैक बोर्ड और चौथा ऑप्शन है एपीडिया स्कोप। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही? चौथा ऑप्शन क्या है? एपीडिया स्कोप। तो क्वेश्चन नंबर 140 का सभी लोग आंसर कीजिए, इसका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? ब्लैक बोर्ड। इसका सही आंसर हो जाएगा ब्लैक बोर्ड। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, अनुसंधान से पता चलता है कि डॉट डॉट की सीखने की प्रक्रिया में एक प्रबल चर है, संभवतः योग्यता से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण चर। पहला ऑप्शन है उपेक्षा, दूसरा है अनभिज्ञता, तीसरा है अभिप्रेरणा और चौथा ऑप्शन है निरुत्साहन। तो बताइए इनमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही? क्वेश्चन नंबर 141 का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? अभिप्रेरणा बिल्कुल सही होगा इसका ऑप्शन नंबर सी अभिप्रेरणा। अगला क्वेश्चन है, स्कूल पुस्तकालय डॉट डॉट का एक शैक्षणिक तंत्र है। स्कूल पुस्तकालय डॉट डॉट का एक शैक्षणिक तंत्र है। पहला ऑप्शन है अल्प मूल्य, दूसरा है थोड़े मूल्य, चौथा ऑप्शन है ज़्यादा मूल्य नहीं और चौथा ऑप्शन है विचारणीय मूल्य। तो बताइए इन चारों में से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही? स्कूल पुस्तकालय डॉट डॉट का एक शैक्षणिक तंत्र है। तो क्वेश्चन नंबर 142 का ऑप्शन नंबर डी विचारणीय मूल्य जो है बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा, विचारणीय मूल्य। अगला क्वेश्चन है, समूह में और सहभागिता द्वारा सीखने के अभ्यासों को निरुत्साहित किया जाना चाहिए। क्या करना चाहिए? पहला ऑप्शन क्या है? निरुत्साहित किया जाना चाहिए। दूसरा है अनदेखा किया जाना चाहिए। तीसरा है प्रोत्साहित किया जाना चाहिए और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका बताइए सभी लोग क्या सही आंसर हो जाएगा? समूह में और सहभागिता द्वारा सीखने के अभ्यासों को। तो क्वेश्चन नंबर 143 का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। क्या करना चाहिए? प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ चवालीस है, भारत सरकार ने बच्चों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम वर्ष डॉट डॉट में लागू किया गया। 2006 में 2007 में 2008 में या फिर 2009 में। तो इसका आंसर सभी लोग कीजिए, क्या इसमें सही हो जाएगा? भारत सरकार ने बच्चों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम वर्ष, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 2009। क्या हो जाएगा? 2009 में लागू किया गया था, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, 2009। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार अधिगम अपने स्वभाव में डॉट डॉट और डॉट डॉट है। पहला ऑप्शन क्या है? निष्क्रिय सरल। दूसरा ऑप्शन है निष्क्रिय सामाजिक। तीसरा ऑप्शन है सक्रिय सामाजिक और चौथा ऑप्शन है सक्रिय और सरल। तो बताइए, आप लोगों को यह बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार अधिगम अपने स्वभाव में डॉट डॉट और डॉट डॉट है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? सक्रिय और सामाजिक बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सक्रिय और सामाजिक। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य संबंध होना चाहिए, स्नेह का, विश्वास का, सम्मान का या फिर ये सभी। तो आंसर कीजिए एक बार सभी लोग, शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य कैसा संबंध होना चाहिए? तो एक सौ छियालीस का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्नेह का, विश्वास का, सम्मान का, यानी ये सभी के सभी संबंध होने चाहिए शिक्षक और विद्यार्थी के मध्य में मध्य में। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, ये सभी। अगला क्वेश्चन है, मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं वंशानुक्रम, परिवार का वातावरण या फिर परिवार की सामाजिक स्थिति या फिर उपरोक्त सभी। तो सभी लोग आंसर करेंगे इसका, मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले इनमें से कौन से कारक हैं? क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस का, तो सभी लोग आंसर कीजिए एक बार, जो मानसिक विकास है उसको प्रभावित करने वाले इनमें से कौन से कारक हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, एक बच्चे की मानसिक आयु बारह वर्ष है एवं वास्तविक आयु दस वर्ष है, तो उसकी बुद्धिलब्धि क्या होगी? एक सौ दस, सौ, एक सौ बीस या फिर तिरासी। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस का आप लोगों को आंसर करना है कि एक बच्चे की मानसिक आयु जो है वो बारह वर्ष है, लेकिन उसकी वास्तविक आयु जो है वो दस वर्ष की है, तो उसकी बुद्धि लब्धि आयु क्या हो जाएगी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगी? एक सौ बीस हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, परिपक्वता का संबंध है, परिपक्वता का संबंध है, पहला ऑप्शन है विकास से, दूसरा है बुद्धि से, तीसरा है सृजनात्मकता से, चौथा ऑप्शन है रुचि से। तो सभी लोग आंसर कीजिए, इसका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही? परिपक्वता का संबंध किससे है? क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास का आंसर कीजिए एक बार सभी लोग। अगर आप चैनल पर नए जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए और एक बार इस वीडियो को अपने सभी साथियों तक शेयर कर लीजिए और इसका आंसर कीजिए एक बार क्या हो जाएगा? परिपक्वता का संबंध है तो इसका सही आंसर होगा विकास से। क्या हो जाएगा? विकास से। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, विकास से। अगला क्वेश्चन है, बाल्यावस्था होती है पाँच वर्ष तक, बारह वर्ष तक, इक्कीस वर्ष तक या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो सभी लोग आंसर कीजिए, बाल्यावस्था होती है, इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही?
तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बाल्यावस्था होती है बारह वर्ष तक। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। कब तक? बारह वर्ष तक होती है बाल्यावस्था। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, किसे किशोर मनोविज्ञान के पिता के नाम से जाना जाता है? सभी लोग आंसर करेंगे इसका, किसे किशोर मनोविज्ञान के पिता के नाम से जाना जाता है? पहला ऑप्शन है स्टैनली हॉल को, दूसरा ऑप्शन है गैरिसन को, तीसरा ऑप्शन है गैशले को और चौथा ऑप्शन है थार्नडाइक को। तो सभी लोग आंसर करेंगे किसे किशोर मनोविज्ञान के पिता के रूप में जाना जाता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? Stanley Hall. Option number A बिल्कुल सही है, स्टैनली हॉल। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, भाषा की सापेक्षता प्राकल्पना किसने प्रतिपादित की? इसका सभी लोग आंसर कीजिए एक बार, भाषा की सापेक्षता प्राकल्पना किसने प्रतिपादित की? ऑप्शन नंबर ए है पियाजे, बी है युंग और सी है वाइगोत्स्की और डी है वार्फ हो जाएगा, या फिर पियाजे, युंग या फिर वाइगोत्स्की। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या होगा? वार्फ जो है बिल्कुल सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर डी वार्फ। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है जन्म से चौबीस माह तक, दूसरा है दो से सात वर्ष तक, तीसरा ऑप्शन है सात से ग्यारह वर्ष तक और चौथा ऑप्शन है ग्यारह वर्ष से अधिक। तो बताइए सभी लोग, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था इनमें से क्या हो जाएगी? क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन का जो सही आंसर हो जाएगा तो बताइए क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? सात से ग्यारह वर्ष, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, सात से ग्यारह वर्ष तक होती है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, किसने यह मत दिया है या फिर दिया कि भाषा विचार की अंतः वस्तु का निर्धारण करती है? इसका आंसर करना आप लोगों को, सभी लोग आंसर कीजिए, किसने यह मत दिया है कि भाषा विचार की अंतः वस्तु का निर्धारण करती है? पहला ऑप्शन है फ्रायड का, दूसरा है वुंट का, तीसरा ऑप्शन है प्याजे का और चौथा ऑप्शन है वार्फ का। तो सभी लोग आंसर कीजिए क्या होगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ पचपन का ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? वार्फ जो है इसमें वो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वार्फ। अगला क्वेश्चन है, एक पूर्व विद्यालय बालक, एक पूर्व विद्यालय बालक कहता है सूर्य उदास है, बालक निम्नलिखित में से किस संप्रत्यय की अभिव्यक्त कर रहा है? पहला ऑप्शन है सजीव चिंतन, दूसरा है केंद्रीयता, तीसरा ऑप्शन है पारंपरिकता और चौथा ऑप्शन है वस्तु स्थायित्व। तो बताइए इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। एक पूर्व विद्यालय बालक कहता है सूर्य आज उदास है, बालक निम्नलिखित में से किस संप्रत्यय की अभिव्यक्त कर रहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? सजीव चिंतन, बिल्कुल सही आंसर इसका हो जाएगा। इसका क्या हो जाएगा? सजीव चिंतन, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है इसका, सजीव चिंतन। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका संबंध मूल दुश्चिंता एवं मूल शत्रुता के संप्रत्ययों से है? पहला ऑप्शन है कॉनरेड लॉरेंज, दूसरा ऑप्शन है क्लार्क हॉल और तीसरा ऑप्शन है केरन हार्नी और चौथा ऑप्शन है सी जी युंग। तो सभी लोग आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तावन का कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही?
तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, Karen Horney जो है इसका सही आंसर हो जाएगा Karen Horney, option number C. अगला क्वेश्चन है, बच्चे का किस प्रकार का विकास विद्यालय और शिक्षक द्वारा प्रभावित होता है? सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठावन का, बच्चे का किस प्रकार का विकास विद्यालय और शिक्षक द्वारा प्रभावित होता है? ऑप्शन नंबर वन है मानसिक, टू है सामाजिक और थ्री है संवेगात्मक और चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो आंसर कीजिए एक बार क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठावन का, बच्चे का किस प्रकार का विकास विद्यालय और शिक्षक द्वारा प्रभावित होता है? तो इसका जो सही आंसर है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा? ये सभी के सभी बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका हो जाएगा सही ऑप्शन नंबर डी। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है, किसने मूलभूत विश्वास बनाम अविश्वास को विकास का प्रथम अवस्था के रूप में प्रस्तावित किया था? आपको बताना है किसने मूलभूत विश्वास बनाम अविश्वास को विकास का प्रथम अवस्था के रूप में प्रस्तावित किया। पहला ऑप्शन है फ्रायड, दूसरा है पियाजे, तीसरा है फार्म और चौथा ऑप्शन है एरिक्सन। तो आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ का सभी लोग, कौन सा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा? सभी लोग आंसर करिए जल्दी जल्दी से इसका। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ का जो ऑप्शन नंबर डी है एरिक्सन बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एरिक्सन, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, एरिक्सन। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, एक बच्चा सदैव दूसरों के प्रति सहानुभूति दिखाता है, यह आदत कहलाती है। विचार संबंधी आदत, भावना संबंधी आदत या फिर नाड़ी मंडल संबंधी आदत या फिर नैतिक आदत। तो सभी लोग आंसर कीजिए। एक बच्चा सदैव दूसरों के प्रति सहानुभूति दिखाता है, यह आदत कहलाती है। क्वेश्चन नंबर एक सौ साठ का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? भावना संबंधी आदत बिल्कुल सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी है, भावना संबंधी आदत। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर है, भावना संबंधी आदत। तो दोस्तों यह थी आज की हमारी क्लास जिसमें हमने किए है बाल विकास के मोस्ट इंपॉर्टेंट तीस क्वेश्चंस जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। अगर आपको यहाँ से एक से दो क्वेश्चन देखने को मिले आपके एग्जाम में तो आप लोग बताना कमेंट बॉक्स में कि आज की हमारी क्लास आपको कैसी लगी। अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और इस क्लास को अपने सभी जानने वालों के पास में ज़रूर शेयर करना जिनको इस बार UPTET का एग्जाम देना है तेईस जनवरी को। तो अभी के लिए धन्यवाद, बाय बाय।